जैसा कि आप जानते हैं, एक कोरोना वायरस कोविड 19 के चलते पूरे देश भर में लॉकडाउन चल रहा है और इसी के कारण CBSE BOARD ने अपने कुछ क्लासेस नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के सिलेबस में चेंजिंग करी है, या ये कह सकते हैं कि उस सिलेबस को रिड्यूस करा है ताकि कम समय में आपके सिलेबस को कंप्लीट करा जा सके। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। आप देख रहे हैं SWARNIM BIOLOGY CLASSES और मैं Shubham Tiwari. तो CBSE BOARD ने नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स में क्या-क्या चेंजेज किए हैं, आइए उसको एक-एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले नाइन्थ के साइंस सब्जेक्ट में कोई चेंजिंग नहीं करी गई है। क्लास टेंथ के साइंस सब्जेक्ट में कोई चेंजिंग नहीं करी गई है। क्लास इलेवेंथ का बायोलॉजी देखते हैं, इसमें थियरी में जो फर्स्ट और थर्ड यूनिट का वेटेज था टेन और फोर्टीन मार्क का, उसे चेंज करके ट्वेल्व ट्वेल्व मार्क का कर दिया गया है। इसके बाद क्लास इलेवेंथ की थियरी में ही सेकंड चेंजिंग करी गई है पीरियड्स को लेकर के। जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यूनिट थी उसमें पीरियड्स ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री और थर्टी फोर थे, जो कि अब बदल करके ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सिक्स कर दिए गए हैं। इसके बाद चैप्टर सिक्स में एक टॉपिक सेकेंडरी ग्रोथ को भी ऐड किया गया है। इलेवेंथ के प्रैक्टिकल में काफ़ी चेंजिंग हुई है, जैसे कि पहला चेंज ये है कि एक्सपेरिमेंट नंबर फोर को दो अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स में बांट दिया गया है, जिसमें से आप प्लांट्स और एनिमल्स के अलग-अलग टिश्यूज लेकर के उनके सेल्स के शेप्स और साइजेस को देखेंगे। इसके अलावा इलेवेंथ के प्रैक्टिकल से थ्री एक्सपेरिमेंट्स को डिलीट करा गया है या कम करा गया है, जो कि है study of imbibition in seeds और रेजिन्स। इसी में सेकंड पॉइंट है observation and comments on the experimental setup for showing anaerobic respiration, phototropism, effect of apical bud removal. इसके बाद इसी में थर्ड पॉइंट है study of external morphology of cockroach through virtual images models. इन सभी प्रैक्टिकल्स को हटा दिया गया है। इसके अलावा अगर क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी की बात करें तो उसमें थियरी में चैप्टर फिफ्टीन में सैक्रेड ग्रुप्स नाम का एक टर्म यूज किया गया है। सैक्रेड ग्रुप्स एक्चुअली प्लांट्स होते हैं, रिलीजियस प्लांट्स, जिसकी कुछ धर्मों में पूजा होती है और उसको बचाया जाता है। और क्लास ट्वेल्थ के प्रैक्टिकल में कोई चेंजिंग नहीं करी गई है। ये changes class ninth, tenth, eleventh और ट्वेल्थ के साइंस और बायोलॉजी से थे, क्योंकि उसी से हम रिलेटेड हैं। अगर आप सारे सब्जेक्ट्स की नॉलेज चाहते हैं उसमें क्या चेंजिंग हुई है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, जाइए और पता कर लीजिए कि सीबीएसई का सिलेबस पहले क्या था और उसमें अब क्या-क्या चेंजेज हुए हैं।
इसके अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है या आपको कोई और नॉलेज चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए चैनल से जुड़े रहिए, शेयर, सब्सक्राइब, लाइक करते रहिए। तब तक के लिए be different, be unique, be yourself. Thanks.